तीम 22 पर जातक कथाएं बताएं जारे रही हैं और बहुत सारी गाथाएं भी धंपद में गाथाएं हैं कथाएं भी हैं देशनाएं भी हैं और जातक कथाओं में कथाएं हैं और जो उनकी moral education है गाथा का मतलब होता है कि जो गाया जा चुका है या जो गाया गया था और कथा का मतलब है जो कहिन है जो कहा गया था यानि जो कहा गया था और जो गाकर कहा गया था उसको कथा और गाथा बोलते हैं कथाएं और गाथाएं जो लिखी जाती हैं और जो छपके आती हैं वो बदली भी जा सकती है खाला स्वर से जो कहानिया होती हैं कहानिया बहुत तरह की होती है Stories होती है, कथाएं होती है, कहीं होती है वो कोई Science की हो सकती है, Science Fiction पर हो सकती है Science के Hypothetical हो सकती है, सोच पर अधारित हो सकती है कालपनिक हो सकती है, सची गटना पर अधारित हो सकती है सची कथाएं हो सकती है किसी को बहुत ज़्यादा उकसाने की कथा हो सकती है किसी को भोज़ता शांत करने की कता हो सकती है देश भक्ती की कता हो सकती है कहानी हो सकती है देश द्रोकी हो सकती है अपना काम निकालने के लिए किसी ने कहानी गड़ी हो सकती है कहानी बेसर पैर की हो सकती है बीच मैसे उठाई हो सकती है जैसे जातक कताओं की जो कहानिया उनका कोई time नहीं है ना उनका कोई time है, ना उनका कोई समय है, ना कोई उनका इस्थान है ना उनका कोई ऐसा इत्यास है, ना ही उनका कोई साक्षे है जातक कताओं की जो कहानिया है, वो सिर्फ कहानिया है, बीच में से चलती है और बीच में ही खतम हो जाती है उनका कोई सरपैर नहीं होता मगर वो अपना एक message देती है वो कालपनिक हो सकती है वो ठीक हो सकती है थोड़ी कालपनिक, थोड़ी सची हो सकती है मगर उनका एक अपना message होता है message के लिए कहानिया गड़ी जाती है बनाई जाती है, सारी दुनियाओं में ये चलती है जातक कथा तो बहुत फेमस है क्योंकि उनमें जो मॉरल लिट्री का सदाचार का आच्रण का जो सिक्षा है वो बहुत जवज़स्त और प्रवल है उन कहानियों को देखके बहुत सारी कहानियां उनके आसपास बराए गई है आप भी कोई भी कहानी बना सकते है कहानियां जितनी भी हो सकती है उनका एक उद्देश से होता है वो उद्देश से खराब भी हो सकता है वो अच्छा भी हो सकता है गाथा हैं जो हो सकती है जो गाके कहे गए हैं या जो दोएं हैं या चंद हैं या जो गीत हैं या जो कविताएं हैं उनको चेक दरना पड़ता है कि वो ठीक हैं या नहीं है आज के समय में वो खरी उतर रही है या नहीं है कोई गाथा ऐसी है कोई किसी ने चंद कोई बात कही है जो 200 साल परानी है चार सुल परानी है, पता नहीं वो आज के महौल में फिट है या नहीं है, हो सकता है वो बदल दी गई हो, हो सकता है उसका आर्थ जो है वो कुछ लोगों के लिए ही ठीक हो, पूरे संसार के लिए ना हो कुछ देश के लिए ठीक हो सकती है कुछ राजजे के लिए ये गाथाएं और कथाएं अलग-अलग संदर में, अलग जगें, अलग हिष्टी के अनुसार बनती हैं और बिगड़ती रहती है इसलिए अपने आप खुद चेक करें कोई भी गाथा या कथा सुनते समय कि ये हमारे लिए ठीक है या नहीं है क्या इसकी जो एजुकेशन है वो समय के अनुसार बलकुर ठीक है या नहीं है क्या इसकी जो सिक्षा है इसकी जो एजुकेशन है इसमें जो बात कही गई है ऐसा तो नहीं है कि वो किसी और को लाब दे रही है या वो जगडे पैदा करा रही है या वो आपस में दुनिया में जहर खोल लही है इसलिए इसकी सतता, इसकी जानकारी, इसको अध्यस को आप कोई खुद ही परकना होगा इसके परकने का कोई थर्मामीटर या कोई पेमाना नहीं आता जो बुद्ध ने गाथाएं कहीं है उन गाथाओं के साथ में एक गाथा और भी कही है एक बात और भी बताई है कि जो बात वो कह रहे हैं उसको इसलिए नहीं मानना कि कोई ये कहे कि ये बुद्ध ने बताई है या इसलिए मत मानना कि ये लिखी है और बुद्ध की है या इसलिए मत मानना कि ये सुनी सुनाई है और पीछे से चली आ रही है या इसलिए नहीं मानना कि ये लिखी हुई है तो सच होगी या इसलिए मत मानना कि ये पत्थर पे लिखी हुई है तो ये बरिकुल सच होगी उसको तब मानना जब आप उसको अपने मन वचन करम से ये मान लें और ये समझ लें कि इसका उद्देश से पूरी दुनिया के लिए ठीक है पूरी दुनिया के लिए ठीक होना चाहिए सारे मनुस्य के लिए ठीक होना चाहिए अगर कोई बात ऐसी है जो सारे मनुस्य के लिए अच्छी नहीं है तो वो मानत्ता के हुमनिटी के मनुस्य के खिलाफ जा रही है जिसमें आप भी आते हैं कियोंकि आप भी मनुस्य हैं, आप भी हुमन हैं, कोई नहीं चायता कि किसी मनुस्य के हानी हो, क्यूंकि अगर उसको हानी होगी तो वो हानी करने वालों को हम ऐसा याद रखेगा, मन वचन करम से उसके पीछे पढ़ेगा और उसको 50 जिगह जाक कहेगा कि यहानी मुझे उस आदमी ने पहुंचाई है इससे जो चक्र है जीवन का वो खराब होता है इसलिए यहाँ जो जातक कथाएं बताई जा रही है उनमें बार बार बताई जा सकता है कि ये कालपनिक है ये कथा इसलिए बताई जा रही है क्योंकि इसमें एक स्टोरी है इसमें एक बच्चो को आएगा, जो शब्द पाली का नहीं होगा, या पाली ने बाहर से लिया होगा, तो वो समय समय पर बता दिया जाता है, कि ये शब्द यहां का नहीं है, या इस सब्द का ये मतलब है, बहुत सारा साहिते बुद्ध के बाद में लिखा गया, बनाया गया, उसको सेटल करने का, करना का उसको संसुधित करने में का उसको काम चल नंहीं की चाहिते दोबारा निकल के आया है इसलिए सको छाटना है देखना है कि वो क्या है क्या रहे हैं निकल के आ रहे हैं जिससे ये पता चलता है कि ये साहितने में फिट होते हैं या नहीं होते हैं धीरे-धीरे सब होगा क्योंकि लोग पाली बहुत देशा सीख रहे हैं और जाने हैं पाली वो भासा है जो प्राकरतिक भासा है यानि कहानी जो होती है वो अपने उद्देश से के पूर्टी करती है या नहीं करती है यह आप के उपर है आप उसको कैसे लेते हैं धन्यवाद यानि, लाइ, यार करते हैं नहीं करता है यारायलोए है वे error ज़रीं अपने से का केऊ करता है। याराय के कि युली है से कि मुझा खिक मुझा खिक मुझा है उसके दोड़ी आपी है रिषिास मुझा ठीके ह पल बच्पों e समय क करता है cuma झाल झाल